Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना के पाँच हजार इक्यासी नए मरीज मिले, एक्टिव केस इक्कीस हजार के पार। झारखंड में कोरोना के पाँच हजार इक्यासी नए मरीज मिले हैं, जो रांची से सत्रह सौ इकतीस, पूर्वी सिंहभूम एक हजार तैंतालीस, बोकारो दो सौ अठहत्तर, हजारीबाग एक सौ उनहत्तर, धनबाद एक सौ सड़सठ, रामगढ़ तीन सौ सतासी, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ सतहत्तर, कोडरमा एक सौ सात, पलामू एक सौ दस, देवघर दो सौ इक्यासी, गुमला बावन, गिरिडीह आठ, खूंटी एक सौ पाँच, लातेहार छब्बीस, सिमडेगा सत्तर, सरायकेला खरसावां पचास, गढ़वा उनचालीस, लोहरदगा सड़सठ, चतरा अड़सठ, गोड्डा चालीस, जामताड़ा अट्ठाईस, साहेबगंज पैंतीस, दुमका पैंतीस और पाकुड़ से आठ मरीज मिले हैं। बता दें झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस हजार के पार हो गई है। झारखंड में तीन मरीज की मौत भी हुई है। झारखंड के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची छियासी सौ बावन, पूर्वी सिंहभूम पैंतीस सौ तिहत्तर, बोकारो तेरह सौ एक, हजारीबाग सात सौ संतानवे, धनबाद आठ सौ छियासठ, रामगढ़ नौ सौ अठारह, पश्चिमी सिंहभूम सात सौ बावन, कोडरमा छः सौ तैंतालीस, पलामू तीन सौ ग्यारह, देवघर आठ सौ उनचालीस, गुमला दो सौ, गिरिडीह एक सौ पच्चीस, खूंटी चार सौ चौहत्तर, लोहरदगा एक सौ तिरसठ, सिमडेगा तीन सौ अट्ठाईस, सरायकेला खरसावां दो सौ ग्यारह, गढ़वा एक सौ उनसठ, लोहरदगा दो सौ पंद्रह, चतरा तीन सौ चौंतीस, गोड्डा एक सौ चौंसठ, जामताड़ा एक सौ छप्पन, साहेबगंज अंठावन, दुमका एक सौ संतानवे, पाकुड़ में बत्तीस मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में आज से बारिश को लेकर अलर्ट जारी। रविवार से राज्य के कई इलाकों में बारिश हो सकती है। बता दें ग्यारह जनवरी की रात या बारह को पूरे राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखने लगेगा। इससे करीब करीब पूरे राज्य में बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार नौ जनवरी को राज्य के गढ़वा, पलामू, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, खूंटी, रांची में बारिश हो सकती है। वहीं दस और ग्यारह जनवरी को सिमडेगा, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां छोड़ सभी जिलों में बारिश का अनुमान है। वहीं ग्यारह और बारह जनवरी को पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। तेरह जनवरी को भी कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। वहीं चौदह जनवरी से पश्चिमी विक्षोभ के झारखंड से निकल जाने का अनुमान है। इसके बाद ठंड भी बढ़ेगी। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छह लाख बच्चों को नहीं मिलेगा साइकिल। झारखंड में इस साल भी सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छह लाख से ज्यादा छात्र साइकिल की सवारी नहीं कर पाएंगे। बता दें ये दूसरा साल है जब राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों के बीच राज्य सरकार साइकिल का वितरण नहीं कर पाई। बिहार सरकार के कल्याण विभाग द्वारा क्लास आठ में पढ़ने वाले एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक छात्रों को साइकिल देने का प्रावधान है, मगर कोरोना संक्रमण की वजह से वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में साइकिल की राशि का वितरण नहीं हो सका। बता दें राज्य सरकार ने डीबीटी की बजाय छात्रों को साइकिल खरीद कर देने का निर्णय लिया था।
कृषक पाठशाला में खेती का ककहरा पढ़ेंगे झारखंड के किसान। झारखंड में वित्त वर्ष 2021-22 के लिए कृषि क्षेत्र में फसल उत्पादन एवं उत्पादकता को बढ़ाने एवं उन्नत कृषि प्रौद्योगिकी को प्रदर्शित करने के लिए कृषक पाठशाला एवं बिरसा ग्राम विकसित करने की योजना पर राज्य सरकार ने कार्य शुरू कर दिया है। बता दें, आधिकारिक प्रवक्ता ने बताया कि कृषि एवं संबद्ध गतिविधियां झारखंड के लोगों की जीविका का मुख्य आधार है। लगभग पचहत्तर प्रतिशत राज्य की आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है और अपनी जीविका के लिए खेती पर निर्भर है। राज्य में कृषि एवं संबद्ध क्षेत्रों में फसल उत्पादन, पशुधन और मत्स्य पालन आदि शामिल हैं। उन्होंने बताया कि कृषक पाठशाला के माध्यम से कृषि, पशुपालन एवं मत्स्य विभाग द्वारा कृषकों की क्षमता विकसित की जाएगी एवं वैज्ञानिक विधि से उन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा। अनाधिकृत रूप से नेम प्लेट व मास्क नहीं पहनने पर जुर्माना। जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश, पुलिस उपाधीक्षक जीतवाहन उरांव और ट्रैफिक विभाग ने संयुक्त रूप से करमटोली चौक पर जांच अभियान चलाया। इस दौरान अनधिकृत रूप से नेम बोर्ड का उपयोग कर रहे और बगैर मास्क के वाहन चलाने वालों पर वाहनों के विरुद्ध कार्रवाई की गई। जांच के दौरान मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ उनासी के तहत इन वाहन चालकों पर जुर्माना किया गया। वहीं कागजात, प्रदूषण प्रमाण पत्र, बीमा लाइसेंस आदि की भी जांच की गई। झारखंड में कल से लगेगा वैक्सीन का बूस्टर डोज। झारखंड में 10 जनवरी से टीके का बूस्टर डोज दिया जाएगा। इसमें साढ़े छह लाख साठ प्लस के कोमोबिड, दो लाख नौ हजार हेल्थ केयर वर्कर और तीन लाख अड़सठ हजार फ्रंटलाइन वर्कर को तीसरा डोज मिलेगा। झारखंड सरकार ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है और गाइडलाइन भी जारी कर दी है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी जिलों के डीसी को पत्र भेजकर गाइडलाइन के अनुरूप टीकाकरण कराने का निर्देश दिया है। बता दें, अपर मुख्य सचिव ने केंद्र की गाइडलाइन का हवाला देते हुए कहा है कि जिन लोगों ने वैक्सीन का दूसरा डोज ले लिया है उन्हें कोवैक्सीन का ही तीसरा डोज लेना है। इसी तरह जिन्होंने कोविशील्ड का डोज लिया है उन्हें कोविशील्ड ही देना है। झारखंड के अड़तीस सौ से ज़्यादा पंचायत भवनों का नहीं हो रहा रख रखाव। राज्य में अड़तीस सौ से ज़्यादा पंचायत भवनों का निर्माण तो हो गया है, लेकिन इन भवनों के रख रखाव की व्यवस्था सुनिश्चित नहीं की गई। बता दें, पंचायत भवनों की साफ सफाई या अन्य कार्यों के लिए पैसा नहीं है। मुखिया या तो खुद की व्यवस्था से पंचायत भवनों की साफ सफाई करा रहे हैं या किसी परियोजना के लिए पंचायत भवन खुलने पर सफाई करा दी जाती है। बता दें, मुखियाओं के अनुसार इस बार पंद्रहवें वित्त आयोग के फंड में भी कंटीजेंसी फंड की व्यवस्था नहीं की गई है। कंटीजेंसी फंड होने से इसका इस्तेमाल कई तरह के छोटे कार्यों में जरूरत के मुताबिक किया जा सकता है। अब जनप्रतिनिधि पंचायत भवनों के रखरखाव में पैसा खर्च नहीं कर पा रहे हैं।
दो गलतियों की वजह से बट गई मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट के एक्सपायरी दवा। मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट में संक्रमितों के एक्सपायरी दवा बांटने के मामले में जांच रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। बता दें, संभावना है कि रविवार को रिपोर्ट रांची उपायुक्त को सौंप दी जाएगी। सूत्रों के अनुसार जांच रिपोर्ट में दो स्तर पर गलतियां होने का जिक्र है। इसमें पहली चूक सिविल सर्जन कार्यालय की ओर से की गई, जबकि दूसरी गलती सदर अस्पताल की ओर से की गई है। जांच रिपोर्ट में इस बात की पुष्टि हुई है कि 31 दिसंबर को सदर अस्पताल से जिन संक्रमितों को डिस्चार्ज करते हुए उन्हें होम आइसोलेशन में भेजा गया था, उसे दिए गए किट में एंटी एलर्जी लेवोसेल एम नामक एक्सपायरी दवा डाली गई थी। सिविल सर्जन कार्यालय की ओर से एक जांच रिपोर्ट तैयार कर एनएचएम को भेजी गई। झारखंड में नहीं है कोरोना के गंभीर मरीज, सोलह हजार मरीजों का इलाज घर पर। झारखंड में कोरोना का मामला लगातार बढ़ रहा है। हालांकि राहत की बात यह है कि ज्यादातर संक्रमितों में गंभीर लक्षण नहीं मिल रहे हैं। बता दें, बड़ी संख्या में मरीजों को अस्पताल जाने की नौबत नहीं आई है। सामान्य लक्षण होने की वजह से इस समय सोलह हजार अट्ठाईस कोरोना संक्रमित होम आइसोलेशन में हैं। वहीं ग्यारह सौ अठहत्तर सिम्प्टोमेटिक संक्रमितों को अस्पताल में भर्ती किया गया है। 8 जनवरी की शाम 5 बजे तक पूरे राज्य में कोरोना के सत्रह हजार दो सौ छह एक्टिव केस थे। झारखंड की बेरोजगारी दर बढ़ी। झारखंड की बेरोजगारी दर 2021 के दिसंबर माह में 17.3 फीसदी हो गई है। बता दें, पिछले पाँच साल के दिसंबर माह की बेरोजगारी दर में सबसे अधिक है। बता दें, 2016 के दिसंबर में राज्य की बेरोजगारी दर सबसे न्यूनतम 1.9 फीसदी थी। Centre for monitoring Indian economic private limited से जारी आंकड़ों के अनुसार बेरोजगारी दर के मामले में झारखंड देश में तीसरे पायदान पर है। बता दें, देश में सबसे अधिक बेरोजगारी दर हरियाणा में है। यहाँ करीब चौंतीस पॉइंट एक फीसदी बेरोजगारी दर है। वहीं राजस्थान का सत्ताईस पॉइंट एक फीसदी है। इसके बाद झारखंड का ही नंबर आता है। बता दें, पड़ोसी राज्य बिहार की बेरोजगारी दर सोलह फीसदी है। पूरे देश की औसत बेरोजगारी दर दिसंबर माह में सात पॉइंट आठ चार फीसदी रही। दो सौ चौंतीस मेडिकल अफसरों की नियुक्ति के लिए निकली है वैकेंसी। जेपीएससी की ओर से राज्य में दो सौ चौंतीस मेडिकल अफसरों की नियुक्ति की जाएगी। इसमें दो सौ चौंतीस पद रेगुलर और दो पद बैकलॉग के हैं। बता दें, इच्छुक अभ्यर्थी 11 जनवरी 2022 से 9 फरवरी 2022 तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, जबकि परीक्षा शुल्क का भुगतान 10 फरवरी 2022 तक कर सकते हैं। बता दें, ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी 18 फरवरी तक जमा कर सकते हैं। वहीं रेगुलर 232 पदों में अनारक्षित के 101 पद, एसटी के इक्यासी पद, एससी के 13 पद, बीसी वन के 10, बीसी टू के 12 पद हैं।
झारखंड में आठ दिनों में कोरोना से 20 की मौत। कोरोना के नए वेरिएंट और बढ़ते संक्रमण के बीच गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोगों के लिए खतरा बढ़ गया है। बता दें, गंभीर बीमारियों से पीड़ित लोग होने से इम्यूनिटी कमजोर होती है। प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने के कारण कोरोना का दुष्प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आंकड़े की माने तो जनवरी के आठ दिन में ही 20 संक्रमितों की मौत हो गई है। इसमें से नब्बे फीसदी को पहले से ही गंभीर बीमारी थी। बता दें, पहली लहर से लेकर अब तक कुल इक्यावन सौ चौंसठ लोगों की मौत हो चुकी है। लेवी वसूलने पहुंचे तीन पीएलएफआई नक्सली खूंटी से गिरफ्तार। झारखंड के खूंटी जिले के जरियागढ़ थाना क्षेत्र के रेगरे के समीप से पुलिस ने पीएलएफआई के तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, पुलिस ने इनके पास से एक देसी कट्टा, 303 बोर की दो गोली, सात पॉइंट छः दो बोर की दो गोली, दो पर्चा, तीन चंदा रसीद और दो मोबाइल भी जब्त किया है। एसपी आशुतोष शेखर ने बताया कि पीएलएफआई के संगठन का विस्तार करने और लेवी वसूलने के लिए अन्य चार पांच सहयोगियों के साथ नक्सली एकत्र हुए थे। इसी दौरान पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। जेल में परिवारों से सीधी मुलाकात बंद। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए जेपी केंद्रीय कारा में सावधानी बरती जा रही है। जेल के सभी पदाधिकारी, कर्मी व बंदियों को मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं बंदी व पदाधिकारियों को कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करना जरूरी कर दिया गया है। बता दें, जेल में बंदियों को अब अपने परिवार से सीधा मुलाकात नहीं करने दिया जाता है। सीधा मुलाकाती बंद कर दिया गया है। ई मुलाकात की व्यवस्था की गई है। अब बंदी अपने परिवार से ई मुलाकात कर सकेंगे। धन्यवाद। झारखंड में बेरोजगारी दर बढ़ने का मुख्य कारण क्या है और इसका मुख्य जिम्मेवार कौन है, हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.